गुरुदेव, कहा जाता है कि लाल किताब लोगों को चुनती है, लोग लाल किताब को नहीं चुनते।
नहीं बेटा, ये मेरे लिए लोगों ने फैलाया है कि G.D.
जी।
Vashist ने लाल किताब को नहीं पढ़ा, लाल किताब ने G.D.
जी।
Vashist को चुना है।
अच्छा।
<laughs> ये मेरे लिए बात है, पूरे यहाँ आप कह सकते हो हिंदुस्तान में ये एस्ट्रोलॉजरों के बीच में फैली हुई है ये चीज़ है।
जी। जी, जी, जी।
तो मैं तो बेटा बहुत सौभाग्यशाली हूँ जो परमात्मा ने मेरे को चुना, मेरे लिए तो यही भी परमात्मा ही है, ठीक है ना।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इन्होंने चुना है, इसके लिए करोड़ करोड़ धन्यवाद। <laughs>
गुरुदेव, लाल किताब में होता क्या है, क्या होती है लाल किताब?
तुमने ये नहीं पूछा लाल किताब का रंग लाल ही क्यों और इसका नाम लाल क्यों है ना।
मेरा अगला प्रश्न जी। जी।
ये संपूर्ण विज्ञान है जो हमारे वेद हैं। वेद में समझाया गया है कि किसी इंसान को राजनीतिक हो तो कैसे चलना चाहिए, कहाँ पर मजलिस हो तो क्या करना चाहिए, किसी दुनियादारी में हो तो क्या करना चाहिए, कौन से सीन के बीच में कौन से भाव लेके चलने चाहिए और साइंस को कितना आगे रखना चाहिए। ये मोटा मोटा हमारे वेदों में बताया गया। गीता, गीता में सामाजिकता को बिल्कुल परम मान के इंसान के अंदर उसके अनुसार चलने वाले भावों को क्लियर करके एक रास्ता दिखाया गया है। लाल किताब हमारे अंदर का खून कैसे चलेगा, डीएनए कैसा होगा, उसके कारण आदतें कैसी होंगी, आदतें सोच से बनती है, यानी कि ग्रह ग्रह बनाते हैं सोच, और सोच ही हम बोलते हैं, सोच ही हम करते हैं, ठीक है ना। और इसी सोच के अनुसार आपकी बीमारियां भी तय होती हैं कि कौन सी सोच का मालिक कौन सी बीमारी को प्राप्त करेगा।